सल्मान खान पहुंच गए है हाई कोट कारण उनकी बड़ापी बाबर और औरंग जेब से की जा रही थी है और आखिरकार क्यूं उन्हें हाई कोट तक पहुंचना पड़ा है चलिए ये सारी बाते हैं आपको इस वीडियो में रुशकार मैं हुरुदम ठाकुर स्वागत करती हूँ आप सभी का फिल्मेंडों पर वाला आपको उदादे कि ये पहली बार ऐसा होगा जहां पर सल्मान खान किसी के उपर मानहानी का केस कर रहे हो और इस केस के थुरू आपको उदादे कि उन्हें कोई राहत नहीं मिल पा रही है और यहां पर आपको उदादे कि किसी ने उनके बारे में बहुत कुछ कहा है जिनका नाम है केतन ककड और लगातार इनके उपर जो है जाम लगाते गए हैं इनके नाम के लिए एक वीडियो जो है वो क्रेट किया गया था इस वीडियो के अंदर जो उनका पनवेल में फार्म हाउस है सल्मान खान का वहां पर हो रही गलत कत वीडियो को लेकर जो है वो चीजों पर कहा गया था इस वीडियो में आपको बता दे कि जैसे ये वीडियो सल्मान खान तक भी पहुँचा तो सल्मान खान के वकील ने दरसल इस पर अपील की थी यहाँ पर कोट में अपील की थी और इस अपील के दोरान जो है जज ने फैसला जो है सल्मान खान के हक में नहीं सुनाया उन्होंने इस वीडियो को हटाने के लिए नहीं क्याया अब आपको बुदादे हैं यहाँ पर दरसल मामला ये है पूरी तरीके से कि केतन जो है इन्होंने ये वीडियो जिसे नोंने बनाई है इनका कहना ये है कि यहाँ पर पूरी तरसे उन्होंने explain किया है कि आगरकार सल्मान खान का अन्डवर्ड डॉन दाउद इब्राइम के साथ में relation है और उन्होंने इस पर सल्मान खान पर आरोब भी लगाया है उन्होंने यहाँ तक यह भी कहा है कि सल्मान खान के फामाव से कई सारी चीजों की तसकरी होती है मानव अंगों की तरस्की और बच्चों की तरस्की का धिंदा यहाँ पर किया जाते है मतलब यहाँ पर कई सारी चीजों को इंक्लूड किया गया है चाहे वो इनसानी हो या फिर बच्चे हो और इस मामले में जो है सुनवाई जो है वो 22 अगस्त को होने वाली है इससे पहले जब दूसरे कोड में अपील किया गया था तो उस समय पर आपको बता दे कि इस वीडियो को डिलीट करने के लिए मना कर दिय अब आपको बताते हैं यहाँ पर जिस तरीके से यहाँ पर चीजों को दिखाया गया है सिल्मान खान जो है उन्होंने हाई कोड पर अपील किया है जिसकी सुनवाई 22 अगस्त को होने वाली है वाल गाई इस पर आप लोगों का कहना है आप लोगों की क्या राय है हमें क्या है हमें आपको झाफम का लुटरी बताते हैं बताते हैं यहाँ पर आपको कर दो के अपको खेगा है बताते हैं यहाँ झाते हैं आपको पर अजया है